एक और खबर बाइक बोर्ड से रिलेटेड है, घोटाले के 119 मामलों में चार्जशीट। बाइक बोर्ड में निवेश के नाम पर पूरे देश में लाखों लोगों से हुई ठगी के मामले में ई डब्ल्यू ओ यानी आर्थिक अपराध शाखा ने विवेचना के बाद सभी 119 मुकदमों में सूरजपुर स्थित जिला अदालत में गुरुवार शाम को कंपोजिट चार्जशीट दाखिल कर दी है। इस मामले के तिरपन मामले में E W O sorry E O W पहले ही चार्जशीट न्यायालय में जमा कर चुकी है। छियासठ मामलों में अब चार्जशीट दाखिल की गई है। इनमें 115 मुकदमे उत्तर प्रदेश और चार दिल्ली के हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मई 2022 में एक याचिका पर सुनवाई करते हुए बाइक बोट घोटाले में गौतम बुद्ध नगर के दादरी थाने में दर्ज मूल मुकदमों को प्रिंसिपल एफआईआर मानते हुए प्रकरण में दर्ज अन्य मुकदमों को भी समाहित कर कंपोजिट चार्जशीट दाखिल किए जाने का आदेश दिया था। इसके बाद प्रकरण में दर्ज सबसे पहले मुकदमे की जाँच कर रही है। ईओडब्ल्यू की मेरठ टीम के सुपुर्द उत्तर प्रदेश में दर्ज विभिन्न मुकदमे मुकदमे कर दिए गए थे। इनमें भी गाजियाबाद सीबीआई को सौंपे गए ग्यारह मुकदमे भी शामिल थे। चार मुकदमे दिल्ली के थे, जिनकी दिल्ली ईओडब्ल्यू जाँच कर रही है। एसपीओ छविंद्र ने बताया कि ईओडब्ल्यू ने गुरुवार को इस मामले में कंपोजिट चार्जशीट दाखिल कर दी है। तिरपन केस में पहले ही चार्जशीट दाखिल हो चुकी है। ईओडब्ल्यू अधिकारियों के अनुसार इनमें इकतीस आरोपी जाँच में सामने आए थे, जिनमें 28 के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की जा चुकी है। हाल ही में न्यायालय में, न्यायालय से अंतिम जमानत लेने के लिए, लेने वाले विजेंद्र हुड्डा और फरार चल रहे भूदेव सिंह और दीप्ति बहल के खिलाफ अभी विवेचना जारी है। यहाँ पे एक और बात कही गई है, विजेंद्र हुड्डा को अंतिम जमानत मिली है। बाइबोर्ड घोटाले में तीन साल से वांछित चल रहे विजेंद्र हुड्डा को न्यायालय से 16 जनवरी तक के लिए अंतिम जमानत मिल गई है। इनका पासपोर्ट सूरजपुर कोर्ट में जमा करा दिया गया है और न्यायालय के आदेश दिया है कि वहाँ विवेचना, वहाँ विवेचक के सामने पेश होकर सहयोग करेगा और बयान मेरठ स्थित ईओडब्ल्यू के अधिकारियों को नोट कराएगा। बाइबोर्ड कंपनी के मालिक संजय भाटी के बाद विजेंद्र हुड्डा को जाँच अधिकारी सबसे अहम माना जा रहा है। इसके संबंध में जाँच अधिकारियों द्वारा दावा किया जा रहा है कि वह घोटाले के पैसे लेकर विदेश भाग चुका है। उसके खिलाफ मेरठ ईओडब्ल्यू और गौतम बुद्ध पुलिस ने भी अभी आ, ने भी अपनी रिपोर्ट दी थी और ईओडब्ल्यू ने उस पर पाँच लाख का इनाम घोषित कराने के साथ ही उसके खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस नोटिस भी जारी उनके द्वारा कराया गया था। तीन साल से जाँच एजेंसियाँ उनकी तलाश में जुटी थी दोस्तों। तो ये थी अपडेट। आज के इतना ही। जय हिंद।